नमस्कार दोस्तों, Gyancircle यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी ताकत पुरुष का विवेक होता है और महिला की सुंदरता। chanakya की ये बातें कई मायनों में बहुत हद तक सही दिखती हैं। उनकी ये बातें महिलाओं के बारे में उनके विचार प्रकट करती हैं। chanakya की बातें सदियों से लोगों की प्रेरणा का स्रोत रही हैं। जानिए दोस्तों, आचार्य chanakya ने किन किन स्त्रियों से दूर रहने की सलाह दी है। इन स्त्रियों के पास जाना भी सबसे बड़ा पाप व्यक्ति को लगता है। ये आपको जहां भी दिखें तुरंत वहां से भाग जाना ही सुरक्षित है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, दुष्ट स्वभाव वाली स्त्री। दोस्तों, chanakya के अनुसार इस तरह की स्त्री से दूर रहने में ही भलाई है। जिस स्त्री का स्वभाव खराब हो, उसका खर्चा उठाने वाले पुरुष को अपनी जिंदगी में काफी नुकसान झेलना पड़ता है। बुरे स्वभाव वाली स्त्रियां वक्त आने पर आपका सर्वनाश कर सकती हैं, इसलिए पहले से ही सतर्क रहें। जो स्त्री केवल अपने स्वार्थ के लिए किसी पुरुष से जुड़ी हो, ऐसी महिला से दूर रहना चाहिए। वो केवल अपना मतलब पूरा होने तक साथ रहती है और ऐसे लोगों से संगति भी विनाश की ओर ले जाती है। नंबर दो, संस्कारी। दोस्तों, आचार्य chanakya ने कहा है, जो स्त्री संस्कारी ना हो और चरित्रहीन हो और वो चाहे कितनी भी सुंदर क्यों ना हो, उससे दूर ही रहना चाहिए। इसमें आपकी सबसे बड़ी चतुराई है। अगर कोई लड़की देखने में सुंदर ना हो लेकिन संस्कारी हो तो उसके साथ शादी की जा सकती है। कहते हैं ऐसी संस्कारी लड़कियां स्वर्ग से पधारती हैं। और अगर जिस स्त्री का चरित्र अच्छा नहीं होगा वो दूसरे पुरुषों की तरफ आकर्षित होती है, जो कि ऐसी महिलाएं नरक को भोगती हैं। नंबर तीन, दोस्तों chanakya जी और शास्त्र का भी यही कहना है कि अच्छी स्त्री वही है जो धार्मिक कामकाज में निपुण, सत्यनिष्ठ और अपने पति के लिए वफादार हो। chanakya के इस विचार को लोग नारी विरोधी भी मानते हैं, लेकिन अपने अनुभव और विवेक से आप उनकी बातों पर गौर कर सकते हैं।
नंबर चार, दोस्तों, किन्नर समुदाय के लोगों के घर जाकर किसी भी व्यक्ति को भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। भोजन ग्रहण करने वाले व्यक्ति को पाप का भागीदार बनना पड़ता है। लेकिन हाँ, किन्नर समुदाय को आप अपने घर भोजन करा सकते हैं, ये बहुत ही बड़ा पुण्य माना जाता है। नंबर पाँच, दोस्तों, एक मर्द को वैश्या के घर भी नहीं जाना चाहिए। ऐसी औरतों के आसपास भटकना भी पाप की श्रेणी में आता है। जो व्यक्ति इनके घर भोजन करता है तो उसे भी पाप भोगना पड़ता है। और वहीं जो औरत धूम्रपान, मदिरा पान करती हो तो उससे भी आपको बचना चाहिए, नहीं तो आप किसी बड़ी दुर्घटना का शिकार हो सकते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे Gyan Circle यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।